जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। माघ के महीने में क्या करना चाहिए या फिर क्या नहीं करना चाहिए, ये जानना भी बेहद ही ज़रूरी है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल यानी कि साल 2024 में दिन 26 जनवरी से माघ का ये महीना आरंभ होने जा रहा है। इसका जो समापन है वो 24 फरवरी को हो रहा है। इस पूरे महीने में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करने का विशेष विधि विधान है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन जो भी व्यक्ति विधि विधान से पूजा अर्चना करता है, यानी कि इस पूरे महीने में जो व्यक्ति इस तरीके से पूजा करता है, पूजा अर्चना करता है, उसकी सारी मनोकामनाएं, सारी इच्छाएं पूरी होती हैं और शुभ फलों की प्राप्ति हो सकती है। माघ के महीने में स्नान, दान और पूजा पाठ का विशेष महत्व है। इस महीने में किसी भी तीर्थ में स्नान करने से व्यक्ति को शुभ परिणाम मिल सकते हैं। अब ऐसे में माघ महीने में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कौन सी एक ऐसी चीज़ है जिसको कि इस महीने में भूल से भी नहीं खाना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इस महीने में क्या करना चाहिए। माघ के महीने में गंगा स्नान करना बहुत शुभ माना जाता है। अगर आप गंगा घाट पर जाकर स्नान नहीं कर सकते तो नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर के स्नान करें, इससे आपको बहुत लाभ हो सकता है। माघ के महीने में रोजाना गीता का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान विष्णु के आशीर्वाद की प्राप्ति हो सकती है और सुख समृद्धि भी बनी रहती है। अगर आप गीता पाठ करने का सोच रहे हैं तो ये महीना सबसे उत्तम माना जाता है। तो इस महीने की शुरुआत से लेकर के गीता का पाठ आप आरंभ कर सकते हैं। इस महीने में रोजाना तिल का सेवन करना चाहिए, साथ ही जल में तिल मिलाकर ही स्नान करें। ऐसा करने से व्यक्ति को पुण्य फल की प्राप्ति हो सकती है। इसके अलावा इस महीने में रोजाना तुलसी की पूजा करनी चाहिए। शाम के समय तुलसी के सामने घी का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से उस व्यक्ति के ऊपर भगवान विष्णु की कृपा बनी रहती है और आपके जीवन में चल रही कोई भी परेशानी दूर हो सकती है। माघ मास में कपड़ों का दान करना भी बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन तिल का दान करना भी शुभ माना जाता है। ऐसा करने से शनिदेव की कृपा भी प्राप्त हो सकती है। ये बात भी आपको जान लेनी चाहिए कि माघ मास में ही शनि राशि परिवर्तन कर रहे हैं, इसीलिए इस दिन यानी कि इस महीने में दान करना बहुत ही शुभ फलदायी साबित हो सकता है। अब जान लेते हैं कि इस महीने में कुछ ऐसे काम भी हैं जिनको कि भूल करके नहीं करना चाहिए। खास करके पांच ऐसे कार्य जिनको माघ के महीने में यानी कि 26 जनवरी से लेकर के 24 फरवरी के बीच में आपको भूल से भी नहीं करना है। उसमें सबसे पहली जो चीज़ है, जिस चीज़ का आपको सेवन नहीं करना है, वो है मूली। तो माघ के महीने में मूली का सेवन करने से आपको बचना चाहिए। इस महीने में तामसिक भोजन भी नहीं करना चाहिए। इस महीने में किसी भी व्यक्ति को अपशब्द बोलने से बचना चाहिए। इस महीने में झूठ नहीं बोलना चाहिए, इससे अशुभ फलों की प्राप्ति हो सकती है।
इस महीने में किसी भी ब्राह्मण को अपने घर से खाली हाथ नहीं लौटने देना चाहिए, इससे भगवान विष्णु नाराज़ होते हैं। इसलिए इन बातों का आप विशेष ध्यान रखें। अगर आप माघ महीने में इन बातों का ध्यान रखते हैं और इन्हीं के अनुसार आप काम करते हैं, इसी तरह अनुसरण करते हैं, तो आपके ऊपर भगवान विष्णु की कृपा सदैव ही बनी रहेगी और आपका घर धन धान्य से परिपूर्ण रहेगा। ये जानकारी यहीं तक ही उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।